Hello everyone, welcome to my channel Being Pharmacist. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे top five government jobs after B pharmacy. B pharm करने के बाद कौन-कौन से ऐसे Sectors है, गवर्नमेंट Sectors, जहाँ पे आप लोग जा सकते हैं जो कि टॉप फाइव है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंटली है कि इस वीडियो हम लोग प्राइवेट सेक्टर की तरफ नहीं जाएंगे, हम लोग सिर्फ गवर्नमेंट में बात करेंगे। गवर्नमेंट में दो तरीके के गवर्नमेंट होते हैं, आप सबको पता है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट, एक स्टेट गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट के जो जॉब्स होते हैं उनके सैलरी स्टेट गवर्नमेंट से कभी-कभी ज़्यादा भी होता है, कभी-कभी कम भी होता है। मतलब अगर ऐसा नहीं है कि स्टेट गवर्नमेंट का जॉब है तो बहुत अच्छा है एंड सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है तो बहुत बुरा है, या फिर वाइस वर्सा, बिल्कुल ऐसा नहीं है। कुछ कुछ स्टेट गवर्नमेंट के जॉब, अगर एज एन एग्जांपल ले लीजिए दिल्ली, दिल्ली के काउंसिल या फिर दिल्ली स्टेट में, दिल्ली स्टेट में ड्रग इंस्पेक्टर का वैकेंसी आया है और किसी का या फिर किसी भी इंडिया के स्टेट का स्टेट वैकेंसी आया है Pharmacist के लिए, ड्रग इंस्पेक्टर के लिए, तो वहाँ पे सैलरी दिया जा रहा है thirty thousand to fifty thousand, कुछ भी हो सकता है। लेकिन वहीं पे सेंट्रल का एक वैकेंसी आया है, ठीक है, I am not talking about UPSC drug inspector, लेकिन यूपीएससी को छोड़ के भी सेंट्रल का ड्रग वैकेंसी आता है कभी-कभी। लेकिन वहाँ पे हम लोग को देखने मिल रहा है एटीन थाउजेंड की स्टार्टिंग है, जो बेसिक अमाउंट है वो एटीन थाउजेंड है ड्रग इंस्पेक्टर के लिए, ठीक है। ये हम लोगों को देखने के लिए मिलता है। और इसका उल्टा भी हो सकता है, स्टेट गवर्नमेंट का जो ड्रग इंस्पेक्टर है उसका वैकेंसी भी फिफ्टीन टू ट्वेंटी हो सकता है, और वहीं पे हम लोग अगर देखेंगे यूपीएससी के ड्रग इंस्पेक्टर तो उनका होता है थोड़ा बहुत ज़्यादा, ठीक है, अराउंड फोर्टी फिफ्टी होते हैं। तो यहाँ पे डिफरेंशिएट तो है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसको मैं टॉप पे रखूँगा वो यही है, drug inspector, drug controlling officer etcetera, या फिर quality control officer, quality assurance officers. ये जो पोस्ट्स है इंडिया में, स्टेट गवर्नमेंट का हो या सेंट्रल गवर्नमेंट का हो, ये सबसे हाईएस्ट सैलरी वाला पोस्ट है, हाईएस्ट रिस्पेक्टिफुल जॉब है, सबसे बेस्ट जॉब है आई थिंक Pharmacist के लिए। एक Pharmacist अगर आप लोग बैचलर करने जा रहे हो तो आपका अल्टीमेट गोल, अगर आपको गवर्नमेंट में जाना है तो अगर आपका अल्टीमेट गोल ही नॉर्मली नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट्स के होता है कि हम लोग मुझे ड्रग इंस्पेक्टर बनना है, मुझे ड्रग कंट्रोलिंग ऑफिसर बनना है, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स का यही होता है अगर आप बी फार्म में आए हो। जैसे हम लोगों को बी फार्म में हम लोग एडमिशन लेते हैं तो कॉलेज में हम लोग को लेक्चर्स होते हैं, career and goal development etcetera. तो हम लोगों को सबसे पहले बताया जाता है कि आपके लाइन में most important and most respectful job है ड्रग इंस्पेक्टर, जिनका काम होता है ड्रग सर्विलेंस, राइट। सो ये हम लोगों के एक माइंड में है कि ड्रग इंस्पेक्टर बन गए तो pharmacy के लाइन में हम लोग सबसे ऊपर चले गए। तो ये सच है, दिस इज ट्रू, क्योंकि ड्रग इंस्पेक्टर के जो सैलरी होता है वो भी अच्छा खासा है, जो फैसिलिटीज़ मिलते हैं वो भी बहुत अच्छा खासा है, स्टेट गवर्नमेंट का हो, प्राइवेट, आ, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का हो, नो मैटर। लेकिन इनका वैकेंसीज बहुत कम आते हैं, आते भी है तो स्टेट वाइज वेरी हो जाता है, डिफरेंट स्टेट्स के लोग उस स्टेट में अप्लाई नहीं कर पाते हैं। यूपीएससी का कोई ठिकाना नहीं है कब आता है कब नहीं आता है, मतलब हर टाइम ऐसे नहीं कि हर साल आते हैं। नॉर्मल जैसे यूपीएससी होते हैं उससे इसका कोई कनेक्शन नहीं है। यूपीएससी लेवल का ड्रग इंस्पेक्टर वैकेंसी कभी-कभी आते हैं। दूसरे नंबर पे आते हैं तो सेकंड पॉइंट पे जो सेक्टर है वो है रिसर्च में, ठीक है। रिसर्च में अगर आप लोग एंटर करते हो आफ्टर बी फार्म तो एज ए जे आपको एंटर करना पड़ेगा। दो साल रहते हो तो आप एस आर एफ बन जाओगे। एस आर एफ के बाद सीनियर एस आर एफ, बहुत सारे आगे जाओगे अगर रिसर्च में जाना है। रिसर्च के साथ साथ आप लोग वहाँ पे एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर और as a professor, as a lecturer भी आप लोग चले जाओगे अगर इस लाइन में आपको जाना है। इसके लिए आपको गवर्नमेंट में नेट देना होगा, N E T exam, national eligibility test. इस एग्ज़ाम को ना दिए आप लोग नहीं जा सकते इस सेक्टर में। आई एम नॉट अकोमोडेट कि प्राइवेट किसी कॉलेज में जाओ एज ए लेक्चरर, वो अलग है। ये हम लोग रिसर्च में आ रहे हैं, नेट देंगे तो हम लोग रिसर्च करेंगे, पीएचडी करेंगे, ठीक है, as a J R F, S R F, और उसके साथ साथ लेक्चरशिप करेंगे। यहाँ पे हम लोगों को थर्टी वन थाउजेंड मिलना स्टार्ट हो जाता है फर्स्ट से, फर्स्ट मंथ से, ठीक है। उसके बाद वो थर्टी फाइव होगा, उसके बाद और भी आगे जाएगा और उसके साथ आपका पीएचडी भी कंप्लीट हो जाएगा after B pharm directly. I think this is great opportunity. अभी बी फार्म के बाद भी पीएचडी आप लोग कर पाओगे। तीसरा जो है, तीसरा सेक्टर की बात करें, तीसरा जो Government Jobs की बात करें वो है P S Us, public sector units, जो पब्लिक Sectors है। एज एन एग्जाम्पल ले लीजिए, पब्लिक सेक्टर में कोल इंडिया है, डी आर डी ओ है, इसरो है, बी आर सी है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, उसके साथ साथ सेल है, ठीक है, स्टील अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड। ये जो Sectors है ये पी एस यू Sectors है, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स। इनमें अभी अगर आपको Pharmacist का, इनमें जो जॉब्स होता है नॉर्मली वो Pharmacist का होता है। इनमें ऐसा नहीं कि आप लोग का कुछ ऑफिसर वगैरह का पोस्ट मिल जाएगा, बिल्कुल नहीं है। Pharmacist, simple pharmacist grade two, grade three का पोस्ट आता है। लेकिन ये सेंट्रल गवर्नमेंट का सबसे बेस्ट स्कीम्स वाला जॉब है। मतलब सैलरी भी आपका लाइक अगर परमानेंट जॉब मिल गया तो दो तीन सालों में अच्छा खासा सैलरी हो जाएगा, परमानेंट हो जाएगा। एंड उसके साथ साथ फैसिलिटीज़ बेनिफिट्स बहुत मिलते हैं पी एस यूज़ में, स्पेशली सेंट्रल्स के जो पी एस यूज़ है। लेकिन ये जॉब्स बहुत कम आते हैं, लाइक डी आर डी ओ का वैकेंसी आता है कभी कभी एक दो, एसी का वैकेंसी बहुत आता है, एसी का वैकेंसी आते हैं, रेलवेज़ का बहुत कम आते हैं, पहले बहुत आता था, अभी बहुत कम आ रहे हैं, लेकिन आना चाहिए, ठीक है। इनको छोड़ के हॉस्पिटल Pharmacist की बात कर रहे हैं फोर्थ नंबर पे, तो हॉस्पिटल Pharmacist में भी आप लोग अगर एम्स वगैरह जो बहुत लार्ज स्केल वाला हॉस्पिटल है, इनमें अगर आपको मिलता है तो बहुत अच्छी बात है। ऑल दो Pharmacist का जो फिलहाल का सैलरी है आफ्टर बी फार्म और डी फार्म, यहाँ पे डी फार्म भी आ सकते हैं हॉस्पिटल Pharmacist के लिए, वो ज़्यादा नहीं है। अगर आपको गवर्नमेंट मिलता भी है एम्स वगैरह में तो वो अराउंड आपको सिक्सटीन थाउजेंड टू ट्वेंटी थाउजेंड होगा, उससे ज़्यादा नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हम लोग। मिल जाए तो अच्छी बात है, अगर नहीं मिल जाए तो यही होगा आई थिंक। तो ये मार्जिनल है एक, मतलब यही इसी में, इसी स्केल में आपको मिलेगा सैलरी, लेकिन स्कीम अच्छा है। जो जॉब है वो एम्स वगैरह में अगर मिले या फिर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में मिले या फिर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन हॉस्पिटल्स में मिले, जो अच्छा अच्छा हॉस्पिटल है लार्ज बेड्स वाला, तो वहाँ पे आपका सैलरी अच्छा हो जाता है।
ठीक है, आप लोग धीरे धीरे सीनियर Pharmacist बन जाओगे, pharmacy इंचार्ज बन जाओगे, अच्छा वहाँ का स्कोप एंड सैलरी होगा अच्छा। लास्ट में बात करेंगे तो एक और भी सेक्टर है जो कि डिफेंस सेक्टर से, हॉस्पिटल में, ठीक है। डिफेंस में मतलब army pharmacist, navy pharmacist, airway pharmacist, ये जो Sectors है, जो डिफेंस के Sectors है, इंक्लूडिंग डीआरडीओ, इसरो, ये भी डिफेंस में आ रहे हैं, डीआरडीओ भी, तो इनको भी इंक्लूड करूँगा मैं यहाँ पे भी। तो इनमें अगर मिलता है एज ए Pharmacist तो ये भी बहुत अच्छा है। आप सबको पता है कि ये जॉब्स जो होते हैं Pharmacist के लिए वैकेंसी आते हैं, स्पेशली आर्मी में। आर्मी में बहुत सारे मिलिट्री में पोस्ट आते हैं Pharmacist के लिए, एंड वहाँ पे डी फार्म b pharm बहुत एलिजिबल होते हैं। कभी कभी बी फार्म सिर्फ होते हैं, कभी कभी डी फार्म सिर्फ होते हैं, लेकिन इनमें भी आप लोग जा सकते हो। बहुत अच्छा सैलरी है यहाँ का, बहुत फैसिलिटीज़ है, बेनिफिट्स है, सब कुछ मिलता है आपको यहाँ पे। यहाँ पे एक छोटा सा एक और टिप्स मैं ऐड करूँगा, वो है बैंकिंग में। ऑल्दो जो बैंकिंग में है वो सिर्फ और सिर्फ फिलहाल एसबीआई जो बैंक है, एसबीआई का Pharmacist वैकेंसी आता है कभी कभी SBI as a clerk kind of post में, ग्रुप सी के पोस्ट में। तो एसबीआई Pharmacist का भी एक एग्जाम होता है एसबीआई, इसको भी मैं पीएसयू में ही डाल रहा हूँ, लेकिन ये भी होता है अलग अलग, कभी कभी आते हैं पोस्ट इसका, तो ये भी आप लोग ट्राई कर सकते हो क्योंकि एसबीआई का सैलरी काफ़ी अच्छा है। इनको छोड़ के, मतलब इन्हीं को मैं टॉप में रखूँगा, टॉप फाइव में मैं इन्हीं को रखूँगा। इनको छोड़ के जितने भी है वो भी आप लोग जा सकते हो गवर्नमेंट सेक्टर से। Government is best I think. आप लोगों को पेंडेमिक के टाइम पे पता चल गया कि गवर्नमेंट जो जॉब्स होते हैं वो कितना बेनिफिशियल है, कितना अच्छा होता है सबके लिए, राइट। तो ट्राई करते जाओ, हर एग्ज़ाम्स को अटेंड करो। पहले हम लोगों को पता नहीं चलता कि हम लोग कितना प्रिपेयर्ड है, तो फ्रॉम योर साइड जितना हो सके प्रिपरेशन ले लो पहले। जब रियलाइज़ करोगे कि yes now I am prepared fully और not, I don't know, but yes I think I am prepared, तब से स्टार्ट कर दो। हर एक एग्ज़ाम को अटेंड करो, हर एक इंटरव्यू को अटेंड करो, वही पे पता चल जाएगा कि how much I am qualified for this job और how much I am qualified for this kind of jobs and how much I am prepared. ठीक है, जैसे ही पता चल जाता है, अगर वो मिल गया तो बहुत अच्छी बात है, यू आर लाइक अचीवर। अगर नहीं मिलता है तो उसी जगह पे अगेन स्टार्ट करो, जो गैप्स मिल रहा है वहाँ पे, जो गैप्स हो रहा है उन पे फोकस करो। नेक्स्ट बार जो आएगा वही जॉब्स तो डेफिनेटली इजीली मिल जाएंगे। That's all about the video. अगर आपको वीडियो एंड इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो and share to everybody. And thank you so much. Subscribe the channel and make sure to press the bell icon. Thank you so much.